पाकिस्तान के वजीर आजम इम्रान खान ऐसे हैं कि वो बोलते तो बहुत कुछ है लेकिन कर कुछ नहीं पा रहे और जब से केंडर की सत्ता पर नरेंद्र मोधी काबिज हुए हैं तब से तुमानो पाकिस्तान के हाथ ही बन गए हैं एसा नहीं है कि पाकिस्तान भारत के खिलाफ आक्शन नहीं ले रहा, भारत को नुकसान पहुँचाने की कोशिशें नहीं कर रहा वो कर तो सब कुछ रहा है लेकिन उसे भारतिय सेना की तरफ से माकूल जवाब मिल रहा है पाकिस्तान की LOC का उलंगन करने की कोशिशें लगातार भारतिय सेना नाकाम कर दे रही है जिसे पाकिस्तान के PM बॉक लाए हुए है और अपना आपाखो बैठ रहे हैं दरसल वो डर गए हैं और ये बात उन्होंने खुद कबूली है वो भी पूरी दुनिया के सामने अपने ट्विटर हैंडल के जरिये कहा है कि उन्हें डर लग रहा है कह रहे हैं कि भारतिय सेना LOC पर लगातार नागरिकों को निशाना बनाती है और मारना जारी रखती है तो फिर ततकाज जरूरत है कि सयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशत दखल दे हमें भारतिय सेना के जूटे फ्लाग ओपरेशन से डर लगता है और अपने इस ट्वीट से पहले इमरान खान ने एक और ट्वीट किया था जिसकी जर्ये भारत के लिए भारत की आर्मी के लिए अपनी बौकला हाटन निकाली थी लिखा था भारत और अंतरास्ट्रिय समुदाय को स्पष्ट कर दिना चाहता हूं कि अगर भारत लोसी पर नागरिकों को मारने वाले अपने सैने हमले जारी रखता है तो पाकिस्तान चुप नहीं बैठेगा अब हमें कोई ये बताए कि पाकिस्तान के पीएम या फिर पाकिस्तान की आर्मी चुप बैठती कहां है पाकिस्तान तो लगातार सीस फायर का उलंगन करता आया है भारत की नीती तो कभी भी पहले हमला करने की रही ही नहीं है भारत को तो पाकिस्तान की फायरिंग के जवाब में जवाब देना पड़ता है कारवाई करनी पड़ती है भारत तो हमेशा से ही सीमा पर शांती स्थापित करने के लिए कहता रहा है लेकिन पाकिस्तान है कि मानता ही नहीं एक तरफ पाकिस्तान भारतिय पोटर का सिर काच कर ले जाता है और फिर जब भारतिय सेना उस पर कारवाई करती है तो वो बिलबिलाने लगता है पाकिस्तान सिर्फ फाइरिंग नहीं करता बलकि सीमावर्ती इलाकों में भारी मात्रा में मोर्टार भी दागता है शनिवार को भी पाकिस्तान ने दो बार संघर्श विराम का उलंगन किया पाकिस्तान ने छोटे हतियारों का इस्तिमाल किया गोलाबारी की और मोर्टार भी दागे तो इससे आप लोगों ने देखा पाकिस्तान के पीम इमरान खान का दोहरा चहरा आपने देखा कि ऐसे चोरी छिपे पाकिस्तान भारत पर हमला करता है और उसके बाद दुनिया को ये दिखाने की कोशिश करता है कि वो तो इनोसेंट है गिल्टी तो भारतिय सेना है जो भी करती है भारतिय सेना करती है पाकिस्तान को तंग करने का उस पर फारिंग करने का उस पर मोटार दागने का काम तो भारतिय सेना कर रही है लेकिन पाकिस्तान के पीम इमरान खान सुन लो शायद तुम ये भूल रहे हो कि तुम्हारी नीतियों के बारे में तो पूरी दुनिया जानती है पूरी दुनिया जानती है कि कैसे तुमने भारत में आतंक मचाया हुआ है कैसे पाकिस्तान के PM इमरान खान के खाने के दांत अलग है और दिखाने के अलग तो तुम कितनी ही कोशिशे क्यों न कर लो UN क्या विश्व भर में कोई भी देश तुम्हारी बातों में आने वाला नहीं है